गाजिपुर्जुले के माई छोटा स्कूल में इस समय हम आया हैं गाधी पार्क में जा इस्तित हैं और जानेंगे बच्चों की सफलता का पहला कारवान मेरा नाम वंदनाराय है जो पढ़ते हैं यहां पर क्या सुविधाय हैं आप जो भी अविभावक देख रहे हैं आप उनको बताएए जो यहां पर आप लोग के साथ जुड़े हैं बच्चे आएं और यहां पर पढ़े हम लोग बच्चों को मतलब हर चीज़ सिखाते हैं हम लोग बच्चों को अपने जो भी गाज़ेपूर जिले की लोग इसमें देख रहे हैं जो कि सहर में भी रहते हैं ग्रामेल्ड इलाके में भी जो माता पिता देख रहे हैं अब उनको क्या कहेंगे मैं उनको यही कहूंगी कि मैं चोटा स्कूल एक बहुत अच्छा प्लैटफॉर्म है उनके बच्चों के लिए यहां पर उनके बच्चे अगर अपने एड्मिशन करवाएंगे तो हम लोग उनके बच्चे में बहुत सारे चेंज़ेस आएंगे उनको मतलब पढ़ाई उड पढ़ रही होंगी क्या ऐसी सुधाय थी नहीं हमारे टाइम ऐसी सुधाय नहीं थी जितना आज है आज कल की जनरेशन के बच्चों में है हमारे टाइम उतना नहीं था हमारे टाइम बस ऐसी था सब जितना आज के अकोर्डिंग नहीं था आपका पूरा परची जानना चाह है बच्चों में हमारे यहां पर personality development का काम होता है और बच्चों को activities है dancing है और कुछ बच्चे यहां आते हैं बोलना नहीं जानते हैं है ना कुछ बच्चे आ अगर दो साल या चार साल का बच्चा आता आएगा तो बोलना की आप सब कुछ आप ही सिखाती है सारा ही कुछ हम लोग बोलना सिखाते हैं चिलना सिखाते हैं सारी चीज़ें बहुत अच्छी सीज़ें जिसे हम कहें कि जो माता पिता दोस्तों घर भी नहीं कर पाता है या कारी नहीं पाएंगे वो काम ये लोग करते हैं मैं सुसील तिवारी गाज़पूर जिलियो से बहुत दिनों के बाद मैं यहाँ पर आया हूँ इस वीडियो को लोगों ने मुझे फोन भी किया लोग नंबर भी मांगते हैं मैं वेदरायजी का नंबर भी आपको दोंगा और फिर मैं बंदनाजी के पास आता हूँ और मैं पूछे हूँ आपसे काफी दिक्कते होती हैं छोटे बचो को पढ़ाने में बहुत सारी यह नहीं करना है वो करना है एकिन फिर भी उससे सम्हालना बचो को पढ़ाना और मैं कहूं बहुत ही अच्छी विवस्था है आप जोड़े बंदनाजी मैं चाहूंगा आप जो भी गाजी पूर जिले के लोग है या जो भी लोग देख पा रहे हैं क्या कहेंगी ज़रूर बताएं मैं तो चाहूंगी कि जितने भी इसके भी 2-3-5 साल के बच्चे हैं वह मैं चोटे स्कूल में एक बार हम लोगों को मौका दे हम बच्चों का हर चीज डैवलप्मेंट करेंगे परसनाली डैवलप्मेंट करेंगे और उनको हर चीज हम सिखाएंगे और बच्चे सीखते भी हम हमारे जितने भी बच्चे हैं मैं छोटे स्कूल के पहले सब नहीं अच्छे से सब कर पाते थे अब उनके में इतनी चेंजेस आगें कि उनके पैरेंस भी बोलते हैं कि हमारे बच्चे में अच्छे हो गए हैं बोलते हैं खुद से खाना खाते हैं हर चीज करते हैं तो बस म ऐसे कम लोग है पंदना जी का कहना है कि पहले आप अपने बच्चों को लाए और एक हप्ते के अंदर आप संतुष्ट हो जाएंगे और जरूर आप आएं गाजेपूर जिले के माई छोटा स्कूल गाधी पार्क के बगल में ही आप जैसे ही आएंगे दस मिटर के दूरी पी तो आपको बूर्ड मिलेगा आप लोगों ने इतना समय दिया बहुत बहुत धन्रप्राइब आएंगे स्कूल आप आई हैं गाधी पार्क में और यहां पर जो बच्चे पढ़ रहे हैं आपके घर के भी हैं आप क्या कहेंगे कैसी विवस्था हैं जो गारजे ने हमको क्य कि जरूर आप हैं मेरा नम स्वातिय सिंग है मैं अपने बदीजे का अड्मिशन यहां पर कर आया है ऐस गार्डियन यहां पर बच्चों के जो बिहेवियर देखने को मिलना बहुत अच्छा है पैरेंस जरूर अपने बच्चों का अड्मिशन यहां पर करा क्योंकि लिए सब्सक्राइब देते हैं और स्कूल भी बहुत देस्ट है बच्चों के लिए इसकूल गाधी पार्क में आप आई हैं कैसी विवस्था हैं आप बताईए जो भी गर्जिन माई छोटा स्कूल बहुत ही बेश्ट बच्चों के लिए तो एकदम सफिसेंट है कि यहां पर छोटे बच्चे यहां पढ़ने हर तरह की कलाएं सिखाई जाती हैं बच्चों को बहुत अच्छे से रखा जाता है उनका विकाश उनकी सिच्छा उनकी बहुत ध्यान देते ह बहुत अच्छे हैं यहां पर इसे हम तो कहेंगे कि यहां पर माई छोटा स्कूल में आप लोग है अपने बच्चों को एडमिशन करा है मैं शीता रामराज सेवा रिमित्म जानाचार जाच के उप्तरमादी मिध्यार दुजारा बनीगा सेवा रिमित्ति के पश्चाप मै स्कूल के वग्यार में परें तो इसलिए इनके यह किर्याग आपकों के माधियम से ही इनको इसकूल में दिर चाहिए और लिगा भीकास किया जा सकता है